Hello friends, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, हिंदी लैंग्वेज के स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी लैंग्वेज का प्रैक्टिस सेट। पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग 50 में से 20 प्रश्न भी सही कर लेते हैं तो आपकी हिंदी लैंग्वेज की तैयारी बहुत ही अच्छी है और आप लोग इस एग्जाम को बहुत ही अच्छे नंबरों से निकालेंगे। पिछली क्लासेस को नहीं देखे हैं तो जाके प्ले लिस्ट में देखिए, प्ले लिस्ट में आपको सारी की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। जैसे आपको जी के की मिल जाएगी, current affair and subject ability, reasoning and Hindi की और भी जो क्लासेस हो गई हैं topic wise and practice set की, वो भी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। इन क्लासेस की बिल्कुल फ्री में पीडीएफ डाउनलोड करना है रिवीजन के लिए, तो आप लोग हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करें। Telegram Channel का नाम है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं, मैं बता दूँ एग्जाम आपका 24 अप्रैल को होगा और मात्र एक महीने आपके पास समय है। आज 24 मार्च हो गई है, ठीक है। तो बिल्कुल दिल खोल के तैयारी करिए आप लोग, जी जान लगा दीजिए। सरकारी सीट लेना है, एक सीट पक्की करनी है 10,000 सीट में। वैसे टारगेट आपका सरकारी कॉलेज होना चाहिए, ठीक है। और ये Crash course आपकी तैयारी में बहुत ही हेल्पफुल, मतलब हेल्प करेगा। एक सौ साठ रुपये में आप लोग अपनी बीएड की पूरी तैयारी कर सकते हैं। ये 527 पेज की निचोड़ पीडीएफ है, नोट्स है एंड इसमें 10 ईयर के प्रीवियस क्वेश्चन मिलेंगे एंड आपको Hindi, GK, reasoning, subject ability के टॉपिक वाइज 5000 से ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। 5000 क्वेश्चंस बहुत होते हैं, 5000 क्वेश्चन तैयार कर लेते हैं तो एग्जाम में इस Crash course से बाहर, इस पीडीएफ से बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा। बहुत सारे बच्चे अपना सिलेबस कंप्लीट कर लिए हैं इसी नोट्स से, तो आप लोगों के पास भी अभी समय है तैयारी करने का। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, इसे परचेज कर लीजिए और अपनी ज़बरदस्त तैयारी शुरू कर दें। एक सौ साठ रुपये का मोह मत देखिए, नहीं तो प्राइवेट में जब आपका एडमिशन होगा फीस भरनी पड़ेगी, तब आपको पता चलेगा, ठीक है। तो फटाफट वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, परचेज कर लीजिएगा। चलिए, सबसे पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ गया है। एक बार फिर से सभी को गुड आफ्टरनून। पहला प्रश्न है, आमलक का तद्भव शब्द क्या है? आमलक देखिए तत्सम शब्द है, इसका तद्भव शब्द क्या होगा ये आपको बताना है। देखिए जैसे यहाँ पे आम्र, आम्र भी एक तत्सम शब्द है, आम्र एक तत्सम शब्द है, इसका जो तद्भव होता है आम होता है। क्या होता है? आम होता है। अब यहाँ पे देखिए क्या है, आमलक का तद्भव शब्द क्या है? तो आमलक एक तत्सम है तो इसका तद्भव क्या हो जाएगा? आंवला हो जाएगा, ठीक है। तो 51 का जितने भी लोग यहाँ पे जो है डी जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए गुड आफ्टरनून भाई, 2023 में बेहतरीन अंकों के साथ अगर आपको बीएड में एडमिशन लेना है, सरकारी सीट लेना है, तो education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें बिल्कुल फ्री में तैयारी के लिए, ठीक है। चलिए, तिनका का तत्सम शब्द क्या है? और हिंदी की जितनी भी टॉपिक वाइज की क्लासेस हो गई हैं उन क्लासेस को जाके देखिए, बिल्कुल फ्री में आप लोग क्लासेस देख सकते हैं, कोई भी पैसा नहीं लगता है। तिनका का तत्सम शब्द क्या है? तो तिनका का तत्सम शब्द है तृण। क्या है? तृण है, ठीक है। तकदीर शब्द कैसा है? तत्सम शब्द है या फारसी शब्द है या तद्भव या अरबी भाषा का शब्द है? बताएं। तकदीर शब्द है, सभी को गुड आफ्टरनून भाई, वीडियो को लाइक शेयर करते रहो सभी लोग, और जितने भी लोग नए हैं सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तकदीर शब्द जो है अरबी भाषा का शब्द है, 53 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए कौन सा शब्द जो है तत्सम नहीं है इसमें बताएं। 54 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? इसमें पीढ़ी शब्द जो है आपका तत्सम शब्द नहीं है, ठीक है। 54 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें कहते हैं क्या? जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें क्या कहते हैं? वचन कहते हैं, या लिंग कहते हैं, या क्रिया कहते हैं, या अव्यय कहते हैं। 55 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, जिन शब्दों का रूप सदैव समान रहता है उन्हें कहते हैं क्या? अव्यय कहते हैं। क्या कहते हैं? अव्यय कहते हैं। 55 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, धीरे चलो में अव्यय कौन सा प्रकार है? धीरे चलो में कौन अव्यय का कौन सा प्रकार है? धीरे चलो में अव्यय का कौन सा प्रकार है? तो इसमें क्रिया विशेषण है आपका, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छे, आगे चलते हैं। किस वाक्य में परिणामवाचक क्रिया विशेषण है बताइए सब लोग। परिणामवाचक क्रिया विशेषण है किस वाक्य में? 57 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, और 50 में से डियर जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर ज़रूर से ज़रूर आप लोग बताइएगा। इस बार बारिश में बहुत ओले पड़े, ये वाक्य में परिणामवाचक क्रिया विशेषण है। 57 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है कालवाचक क्रिया विशेषण है? बताएं सब लोग, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है कालवाचक क्रिया विशेषण है? 58 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, कौन सा शब्द कालवाचक क्रिया विशेषण है? ये आज, आज जो है आपका कालवाचक क्रिया विशेषण है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इससे पहले मैं बता दूं, वर्णमाला हो गया, वाक्यांशों के लिए एक शब्द हो गया, एंड तत्सम तद्भव हो गया। तत्सम तद्भव अभी नहीं हुआ है, सॉरी, उसके लिए प्रत्यय उपसर्ग हुआ है, ठीक है। एंड सर्वनाम की क्लास हो गई है, संज्ञा की सर्वनाम हो गई है। इन क्लासेस को नहीं देखे हैं, जितने भी टॉपिक्स हो गए हैं तो वो क्लासेस जाके देखिए। अगला प्रश्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? 59 का जवाब दें सब लोग। निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? ये वाले में धूप में चला नहीं जाता, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छे। निम्न में से किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है? बताइए, किस वाक्य में क्रिया विशेषण का प्रयोग नहीं हुआ है? ये वाले में मोहन से खाया नहीं जाता, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। वह गलती होने से डॉट डॉट डरती है, वाक्य में उचित क्रिया विशेषण शब्द आएगा, बहुत आएगा या तेज आएगा या अचानक या धीरे धीरे, बताएं। वह गलती होने से जो है बहुत डरती है, ठीक है, बहुत आएगा यहाँ पे। तो 61 का जितने लोग यहाँ पे ए जवाब दिए उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। देवदर्पण का संधि विच्छेद क्या होगा? देवदर्पण का संधि विच्छेद क्या होगा?
देवी धन अर्पण हो जाएगा। 62 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? बताइए यहाँ पे किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? पहला ही उपकार में उप उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। अनिच्छा में उपसर्ग बताइए। चलिए इन्हीं तीनों में से बताइए, चौथा ऑप्शन देखिए मत ही। अनिच्छा में उपसर्ग बताइए, 64 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अनिच्छा में उपसर्ग है आपका अन उपसर्ग, ठीक है, बहुत ही अच्छे। आगे चलते हैं, इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है? इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है? 65 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है? बहुत ही अच्छे, इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है? सभी को गुड आफ्टरनून, वीडियो को लाइक शेयर करते रहो ताकि और सारे लोग हमारी क्लास से ज्वाइन हो सकें। तो इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है? इंद्रजीत कहलाता है। क्या कहलाता है? इंद्रियजीत कहलाता है। इंद्रजीत नहीं, इंद्रियजीत, ठीक है। चलिए, जिसका अनुभव किया गया हो कहलाता है क्या? जिसका अनुभव किया गया हो कहलाता है क्या? अनुभूत कहलाता है, ठीक है। बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अनिवर्चनीय शब्द का सही अर्थ क्या है? अनिवर्चनीय शब्द का सही अर्थ क्या है? 67 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। अनिवर्चनीय शब्द का सही अर्थ क्या है? जो वाणी द्वारा व्यक्त ना किया जा सके, ठीक है। 67 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न है, वकील किस भाषा का शब्द है? वकील किस भाषा का शब्द है? अरबी भाषा का शब्द है। यह क्वेश्चन बहुत एग्जाम में रिपीट होता है तो नोट कर लीजिएगा, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा उपसर्ग रहित शब्द है इसमें बताइए। और ये सारे के सारे क्वेश्चंस 2017 के एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। हर एक प्रश्न बताइए कौन सा उपसर्ग रहित शब्द है? ये है सुरेश, ठीक है। अत्यधिक में अति उपसर्ग है, विदेश में वी उपसर्ग है, संयोग में सम उपसर्ग है, ठीक है। चलिए, महिमा शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? महिमा शब्द में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? ईमा प्रत्यय का, ठीक है। 70 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आड़े हाथों लेना मुहावरे का अर्थ क्या है? आड़े हाथों लेना मुहावरे का अर्थ क्या है? 71 का जवाब देने का प्रयास करेंगे। आड़े हाथों लेना मुहावरे का अर्थ क्या है? खरी कोटी सुनाना, ठीक है। 71 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सूरज को दीपक दिखाना का अर्थ क्या है? सूरज को दीपक दिखाना का अर्थ क्या होता है? 72 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो इसका देखिए जो वास्तविक अर्थ होता है कि प्रसिद्ध व्यक्ति का परिचय देना, यही होता है सूरज को दीपक दिखाने का अर्थ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन नहीं है कोई भी, ठीक है। वास्तविक जो अर्थ होता है प्रसिद्ध व्यक्ति का परिचय देना होता है, ठीक है। सूरज को दीपक, दीपक दिखाना का अर्थ होता है, अलग से नोट कर लीजिएगा। चलिए, पंचानन में कौन सा समास है? पंचानन, दिगु मत लगा देना, ये तीसरे पद की ओर संकेत कर रहा है।
पांच हैं आनंद जिसके, यानी कि शिव को, बहुव्रीहि समास इसमें हो जाएगा, ठीक है। चलिए नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। युद्ध की इच्छा रखने वाला, देखिए वाक्यांशों के लिए एक शब्द से हर प्रश्न, कोई भी प्रैक्टिस सेट आप लोग सॉल्व करते हैं तो मेरी वाली क्लास से आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। जितनी भी मेरी टॉपिक वैसी क्लासेस हो गई हैं उन क्लासेस को अगर आप लोग देखे होंगे तो वो टॉपिक से आपके क्वेश्चन गलत नहीं होते होंगे। सभी लोग जवाब देने का प्रयास करें। तो युद्ध की इच्छा रखने वाले के लिए एक शब्द क्या हो जाएगा? युयुत्सु हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। दिशाएं ही जिनके वस्त्र हैं क्या है? दिशाएं ही जिनके वस्त्र हैं, इसके लिए एक शब्द क्या होगा? दिगंबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। वह कवि जो तत्क्षण कविता कर सके। नीचे दिए गए शब्द समूह के लिए सही शब्द का चयन कीजिए। वह कवि जो तत्क्षण कविता कर सके, उसके लिए शब्द क्या होगा? आसु कवि होगा। क्या होगा? आसु कवि हो जाएगा। चलिए तृष्णा का पर्यायवाची क्या है भाई? तृष्णा का पर्यायवाची क्या है? लिप्सा हो जाएगा, लालसा भी बोलते हैं, ठीक है। चलिए उच्छृंखल का विलोमार्थक शब्द क्या हो जाएगा? उच्छृंखल का विनम्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विनम्र। बहुत ही अच्छे, ऐसे ही आप लोग जवाब दिया करें। चलिए वह कथा जो जनसाधारण में प्रचलित हो के लिए एक शब्द क्या है? वह कथा जो जनसाधारण में प्रचलित हो के लिए एक शब्द क्या है? किंवदंती हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, निष्कपट शब्द में उपसर्ग है। निष्कपट शब्द में उपसर्ग है। निष्कपट शब्द में उपसर्ग, निस उपसर्ग है आपका। बहुत ही अच्छे, ऐसे ही आप लोग जवाब दिया करें, ठीक है। और भी जो क्लासेस हो गई हैं उन क्लासेस को आप लोग जाके ज़रूर देखिएगा इस क्लास को देखने के बाद, ठीक है। बिल्कुल लगे रहिए तैयारी में आप लोग। प्रत्यय शब्द का निर्मित है, यानी कि प्रत्यय का संधि विच्छेद आपको बताना है। बताएं सब लोग, प्रत्यय शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? प्रतिधन अय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? प्रतिधन अय हो जाएगा। 81 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सच्चिदानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या है? सच्चिदानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या है? सच्चिदानंद शब्द का संधि विच्छेद क्या है? सत धन चित धन आनंद हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छे। यह मुंह और मसूर की दाल का अर्थ क्या है? यह मुंह और मसूर की दाल का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ है कि अपनी योग्यता से अधिक पाने की उम्मीद, ठीक है। चलिए बहुत ही अच्छे, 83 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चित्त पर चढ़ना क्या है प्रश्न? चित्त पर चढ़ना का अर्थ क्या है? चित्त पर चढ़ना का अर्थ क्या है?
84 का जवाब दें सब लोग, सदा स्मरण रहना। 84 का डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चित्त पर चढ़ना का अर्थ क्या हो जाएगा? ध्यान रखना, सदा स्मरण रहना। चलिए, असरफिया लूटे कोयरे का मोहर का अर्थ क्या होगा? सभी लोग इसका अर्थ बताएंगे। अशरफियाँ लूटें कोयले पर मोहर का अर्थ बताइए। मूल्यवान वस्तु की अपेक्षा तुच्छ वस्तु का ध्यान, ठीक है। चलिए सी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत कहावत का अर्थ क्या है? हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत कहावत का अर्थ क्या है? हंसुए के ब्याह में खुरपे का गीत कहावत का अर्थ क्या है? असंगत बातें करना। 86 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अत्युत्तम के संधि विच्छेद का सही विकल्प क्या है? इसका सही संधि विच्छेद क्या है बताइए। अत्युत्तम का अतिधन उत्तम हो जाएगा, ठीक है। 87 का बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गर्वशून्य शब्द में समास बताना है आपको। गर्वशून्य शब्द में समास कौन सा है? 88 का जवाब देने के प्रयास करेंगे। गर्वशून्य शब्द में समास है अपादान तत्पुरुष समास, ठीक है, बहुत ही अच्छे। डॉट डॉट दृष्टि राष्ट्रीयता का आधार है, यहाँ पे क्या आएगा? धर्मानुसार या धर्मसम्मत या धर्मनिरपेक्ष या धर्मसापेक्ष। तो धर्मनिरपेक्ष जो है दृष्टि राष्ट्रीयता का आधार है, बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है ये आपको बताना है। देखिए ऐतिहासिक ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, वृक्ष ऐसे लिखा जाता है, आकांक्षा इसमें सही है, भानु दोनों सही हैं, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द यामिनी का पर्यायवाची नहीं है? यामिनी का पर्यायवाची बताइए कौन सा नहीं है। इसमें दिवस जो है आपका नहीं है, बाकी रजनी, विभावरी, निशा ये सब यामिनी के पर्यायवाची हैं। आधी रात का समय क्या कहलाता है? बताएं सब लोग, आधी रात का समय क्या कहलाता है? तो आधी रात का समय कहलाता है निशीथ। क्या कहलाता है? निशीथ कहलाता है। निम्नलिखित शब्दों को विपरीतार्थक शब्द लिखिए, जैसे कर्षण का विपरीतार्थक क्या हो जाएगा? कर्षण का विकर्षण हो जाएगा। क्या हो जाएगा? विकर्षण। उसी तरह सुसुप्त का बताना है, सुसुप्त का क्या हो जाएगा? जागृत हो जाएगा। बहुत ही सरल प्रश्न है। विहित का क्या हो जाएगा? विहित का निषेध हो जाएगा, ठीक है। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, इसमें कौन सा शुद्ध शब्द है? ये वाला दीर्घायु शुद्ध शब्द है। नौका शब्द का पर्यायवाची बताइए। नौका शब्द का तरी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? तरी हो जाएगा। तीनों कालों को जानने वाले को क्या कहते हैं? 98 का जवाब दें। तीन, तीनों कालों को जानने वाला क्या कहलाता है? त्रिकालज्ञ कहलाता है। 98 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संस्कृति शब्द का विशेषण क्या है? संस्कृति शब्द का विशेषण क्या है? सांस्कृतिक हो जाएगा, ठीक है। सप्तधन ऋषि इससे बनी संधि है, तो सप्तऋषि में जो संधि है गुण संधि है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थी आपके हिंदी लैंग्वेज की क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। और 50 प्रश्न में से जितने भी प्रश्न आपके सही हुए हों कमेंट बॉक्स में नाम स्कोर अपना जरूर बताइएगा। और ऐसे ही डेली क्लासेस देखने के लिए education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें, बिल्कुल फ्री में तैयारी के लिए इस चैनल से जुड़े रहें। इस चैनल से आपको निश्चित ही मदद मिलेगी। तो आज का स्कोर कैसा गया, आज की क्लास कैसी लगी, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली क्लास शाम साढ़े छः बजे वाली में। Thanks for watching. और सुबह वाली क्लास नहीं देखे हैं तो जाके इस क्लास को देखने के बाद जरूर देखिएगा। Thank you so much. कुछ भी डाउट्स हैं तो आप लोग डाउट क्लियर कर सकते हैं या हमारा व्हाट्सएप नंबर seven nine zero five six three two five double three पे आप लोग हमें व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। Thanks for watching.